हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Websol Energy System का जो रिजल्ट आया है, Quarterly Result, उसको कंप्लीटली एनालाइज करेंगे। Websol Energy System के बहुत सारे व्यूअर्स जो हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो इस चैनल पे कनेक्टेड हैं और अगर आपको भी लगता है कि इसका क्वार्टर एनालिसिस आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट दे सकता है तो आप डेफिनेटली इस कंप्लीट वीडियो को चेक कर सकते हैं। और हम आपको एक बात और बता दें, ये सिर्फ और सिर्फ एनालिसिस वीडियो है, बाकी डिसीजन आपका है, पैसा आपका है, शेयर मार्केट आपका है और शेयर आपका है, बाकी आप अपने डिसीजंस खुद लीजिएगा। पर इस पर्टिकुलर चैनल पे, इस पर्टिकुलर वीडियो में Websol Energy System के बारे में हम लोग कंप्लीट डिटेल्स जानेंगे कि अभी तक क्या-क्या चीज़ें चल रही थी इस शेयर में, क्या कुछ देखने को मिला है, क्या चेंजेस देखने को मिले हैं इस शेयर में, Quarterly Result में क्या कुछ अच्छा देखने को मिला है, ये सारा डिटेल्स हम लोग कैप्चर करेंगे, सारी डिटेल्स को समझने की कोशिश करेंगे। मार्केट कैप इस कंपनी का काफ़ी अच्छा है, जो मुझे बहुत पर्सनली अच्छा लगता है। ये कंपनी एक रिन्यूअल सेक्टर की कंपनी है, रिन्यूअल सेक्टर में सोलर की कंपनी है, सोलर पैनल, सोलर प्लेट्स बनाती है ये कंपनी का। तो ये सारे डिटेल्स जो है वो हम लोग एक एक करके समझने की कोशिश करेंगे। और अगर आप इसको देखेंगे ना, कंपनी के बारे में थोड़ा सा अगर आप डिटेल जानने की कोशिश करेंगे तो आपको दिखेगा कि सोलर पैनल बनाती है और सोलर पैनल जो है ना, गवर्नमेंट है बहुत ज़्यादा बुलिश, ठीक है, रिन्यूएबल सेक्टर को लेकर। रिन्यूएबल सेक्टर में दो ऐसी रिन्यूएबल सेक्टर्स हैं, दो ऐसे स्ट्रीम हैं जिसमें गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा बुलिश है। पहला विंड एनर्जी और दूसरा सोलर एनर्जी। सोलर एनर्जी से गवर्नमेंट का एक बहुत अच्छा कैंपेन भी चल रहा है। आपको, आप अगर इस चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल वीडियोस को देखे होंगे तो आपको पता होगा कि सूर्य घर योजना, हर घर बिजली के तहत सूर्य घर योजना का कैंपेन चल रहा है, जिसमें अगर आप सोलर पैनल को अपने रूफटॉप में इंस्टॉल कराते हैं तो आपको 72,000 रुपीज़ तक का सब्सिडी मिलेगा। इसी चैनल पे ये डेटा अवेलेबल है और आप इसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा हम आपको बता दें, अगर ये जो अ, अ, शेयर है वेबसॉल, इस Websol Energy का प्लांट जो है वो वेस्ट बंगाल में है और यहाँ से ये कंप्लीटली ऑपरेट करता है इस पार्ट ऑफ रीजन को। अगर हम शेयर के रैली को देखें तो एक दिन में ये शेयर में रैली देखने को मिला 1.61% के आसपास। पाँच दिन में ये शेयर 3% डाउन था, एक महीने में ये शेयर 3% अप था, छः महीने में 41% की रैली इस शेयर ने दिखाई थी। वन शॉट में ये share within one ten days, within ten days में इस शेयर में जो रैली आप देख रहे होंगे अभी स्क्रीन पे, वो 118% की रैली है सिर्फ और सिर्फ 10 दिन के अंदर, ठीक है। अब हम बात करें वहां से ये शेयर थोड़ा सा करेक्शन में भी रहा है 15%, मतलब अप्रैल के बाद से। पर अभी जो Quarterly Result सामने आया है एक साल में, मतलब अभी तक एक साल में इस शेयर ने 4.7x का रिटर्न दिया है, मतलब ऑलमोस्ट 5x return किया है इस शेयर ने एक साल के अंदर। और वहीं जनवरी से अभी तक का अगर हम लोग देखें तो 118% के आसपास की रैली है ईयर का 143% की रैली है फर्स्ट ऑफ जनवरी से लेके अभी तक का, जो कि बहुत बड़ा मैसिव रैली कहा जा सकता है। और ऐसी मैसिव रैली होने के पीछे बहुत बड़ा रीज़न होता है किसी भी शेयर का। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो आपको बहुत क्लियरली दिखेगा कि ऑलमोस्ट ये शेयर एक साल में एक 143% की रैली दिखाया है। और वो ये एक साल भी नहीं है, ये जनवरी से लेकर अगस्त तक का है। एक साल का डेटा हम आपको बता दें तो 4.7x का रिटर्न इस शेयर ने ऑलरेडी दे दिया है। ये था वेबसॉल सोलर। वेबसॉल सोलर के एनर्जी में अगर हम आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बता दें तो नेट सेल्स में इंक्रीज हुआ है ऑलमोस्ट लाइक 225% के आसपास, क्योंकि लास्ट ईयर इसने कंपनी ने बहुत बड़ा सेल जनरेट नहीं दिखाया था। ये पूरे डेटा पे हम लोग आएंगे, एनालिसिस हम लोग करेंगे, इन डेप्थ एनालिसिस। ये जो आप स्क्रीन पे अभी फ़िलहाल देख रहे हैं, ये जो डेटा है आप जो स्क्रीन पे अभी देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा एनएससी और बीएसई को ये कंपनी ने आ, आ, अपने तरीके अपने तरफ से एक इंटीमेशन दिया है। और ये डेटा बेसिकली इनके Quarterly Result को शो करता है कि क्वार्टर रिजल्ट जो जून थर्टीएथ में कितना सेल रहा है, टोटल इनकम क्या है, ऑपरेशनल इनकम क्या है, एक्सपेंसेस क्या थे, प्रॉफिट क्या था, टोटल प्रॉफिट परसेंटेज के साथ ये कंपनी ने इंटीमेट किया है all together NSE and BSE को, जिसको हम लोग अभी डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। ये था ऑडिटेड अनऑडिटेड रिजल्ट। उसके अलावा अगर आप इस कंपनी के लार्ज डील की बात करें तो फ़िलहाल फ़िलहाल आपके पास लार्ज डील यहाँ पे कुछ ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। और ये था जो भी डिटेल्स है। अब हम लोग आ जाते हैं डायरेक्टली इसके फंडामेंटल डिटेल्स पे और उसके बाद हम लोग चेकआउट करेंगे इसका Quarterly Result कैसा था। अब हम लोग बात करें फंडामेंटल्स पे तो 2500 करोड़ का मार्केट कैपिटल है, जो कि बहुत अच्छा है। हम आपको बता दें, देखिए क्या होता है ना कि अगर पाँच सौ, 500 करोड़ के कैपिटल को थोड़ा सा रिस्की होता है, पर अगर यही 1000 करोड़ के मार्केट कैपिटल्स को अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ से जो कंपनी का ग्रोथ देखने को मिलता है वो काफ़ी एक्सपोनेंशियल देखने को मिलता है। जब 1000 मार्केट करोड़ की कंपनी आगे चल के 10,000 या 15,000 करोड़ का मार्केट कैपिटल कैप्चर करती है तो वो ऑलरेडी अपने मार्केट कैपिटल को 10 गुना 15 गुना कर चुकी होती है, जिसके कारण शेयर प्राइस में भी अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। हालांकि ये कंपनी का अगर हम लोग 5 साल के ग्राफ को देखेंगे ना तो 5 साल में आपको दिखेगा कि ये कंपनी में almost almost five three hundred three hundred three hundred three thousand three hundred के आसपास का रिटर्न, मीन्स ऑलमोस्ट 33x इसने किया है अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को सिर्फ 5 साल में। Websol Energy System.
तैंतीस गुना तैंतीस गुना ये रैली रही है। अब हम लोग इस शेयर के बारे में बात करें तो पिछले एक साल में वन ईयर 52 वीक्स जो लो था वो 99 रुपीज़ का था, 52 वीक्स हाई था वो 749 रुपीज़ का था। बुक वैल्यू अभी भी इसमें 25 रुपीज़ की है, 315 का पी है। हालांकि सेल्स जब इंक्रीज होगा और भी ज़्यादा तो may be P settle down हो जाए। R O C R O E अभी भी निगेटिव में है, minus ten and minus sixteen percent. Profit growth जो है वो वन हंड्रेड फोर्टी फोर परसेंट है एंड सेल्स ग्रोथ जो है वो 900% के आसपास है, नाइन एक्स का सेल्स ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है। अब हम लोग बात करें डेप्थ का, तो इस कंपनी में डेप्थ जो है वो काफ़ी कम है, मतलब फिर भी वो अगर डेप्ट टू इक्विटी रेशियो की अगर हम निकालने जाए तो 1.7% के 1.7 है, जो कि एक्चुअली ज़्यादा होता है। अगर देखिए डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जो होता है ना, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो वो हमेशा दैट दिस शुड बी हमें ऑलवेज बी लेस देन 1। जब आप कभी भी किसी कंपनी में डेप्ट टू इक्विटी रेशियो अगर आप देखने जाए ना, तो आप ये ध्यान रखें कि उस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जो है वो हमेशा एक से कम होना चाहिए, ठीक है, एक से कम होना चाहिए। यहाँ पे 1.7 है जो कि थोड़ा सा मतलब एक्सपेंसिव है डेप्ट टू इक्विटी रेशियो। अगर हम लोग बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो 27% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी अच्छा होता है। एफआईआई की होल्डिंग में चेंजेस या डीआईआई की होल्डिंग में चेंजेस बहुत ज़्यादा खास हुआ नहीं है। हम लोग इन्वेस्टर पैटर्न के बारे में जब हम लोग बात करेंगे तो कंप्लीटली इस डेटा को देखेंगे। ये जो ग्राफ है जो आपको सामने दिख रहा है, ये ग्राफ को एक बार अच्छे तरीके से हमेशा किसी भी शेयर को परचेज करने से पहले ज़रूर आपको देखना चाहिए। ये अगर आप ग्राफ देखेंगे ना तो ये जो येलो लाइन आपको दिख रही है, ये येलो लाइन है 50 day daily moving average, 50 DMA, ये येलो लाइन है। और यहीं पे अगर आप ये ग्रे लाइन देखेंगे तो ये 200 डे डेली मूविंग एवरेज है, ठीक है। और इस लाइन के पास अगर ट्रेंड है तो ये एक्चुअली एक सही देखा जाता है। यहाँ से ऑलरेडी या तो थोड़ा सा नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, मतलब ये अपने ऑल टाइम रेंज के आसपास चल रहा है। 50 डेज के रेंज के आसपास ये शेयर अभी मूव कर रहा है, 50 डे डेली मूविंग एवरेज का, मतलब 50 डेज का ट्रेडिंग अमाउंट का अगर एवरेज निकालेंगे तो वहाँ पे देखने को मिलता है। अब आ जाते हैं Quarterly Result पे और क्वार्टरली के डेटा पे। तो Quarterly Result आप देखेंगे पिछले क्वार्टर में मार्च 2024 में इस कंपनी का जो ऑपरेशनल प्रॉफिट था वो माइनस तीन करोड़ था। 25 करोड़ का इस कंपनी ने सेल्स किया था, जिसमें 28 करोड़ के आसपास का एक्सपेंस था। तो वो होता है फैक्ट्री वर्क होगा और भी बहुत सारी चीज़ें इस कंपनी में चल रही थी, जिसके कारण इस कंपनी में ऑलमोस्ट माइनस थ्री करोड़ के आसपास का इस कंपनी में डेटा देखने को मिला। लॉस इस कंपनी ने ऑपरेशनल लॉस बुक किया था। और ऑपरेशन प्रॉफिट के मार्जिन की बात करें तो वो भी माइनस थर्टीन परसेंट था। तो ऑल टुगेदर 59 करोड़ का लॉस इस कंपनी ने नेट लॉस रजिस्टर्ड किया था लास्ट क्वार्टर में। इस क्वार्टर की अगर हम लोग बात करें ना तो 112 करोड़ का सेल्स जो है, 112 करोड़ का सेल्स परसेंटेज से, सेल्स जो रुपीस में है 112 करोड़ के आसपास का कंपनी ने सेल्स किया है और 68 करोड़ का कंपनी के पास एक्सपेंस है। मतलब इस 112 करोड़ के सेल्स को फुलफिल करने के लिए ये कंपनी का एक्सपेंस की अगर हम लोग बात करें तो 68 करोड़ का एक्सपेंस है। उसके बाद 44 करोड़ का प्रॉफिट है। ये प्रॉफिट कहाँ से रजिस्टर होता है? ऑपरेशनल प्रॉफिट मार्जिन, मींस जो भी सेल्स कंपनी करती है उसमें thirty three, thirty nine percent का प्रॉफिट कंपनी बना लेती है। कंपनी में डेप्ट है तो डेफिनेटली कंपनी एक इंटरेस्ट तो पे करेगी ही, तो 5 करोड़ रुपए के आसपास का इंटरेस्ट कंपनी पे करती है। 8 करोड़ रुपए इस कंपनी के अदर एक्सपेंसेस में डिप्रिसिएशन एक्सपेंसेस हैं। तो इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिटेबिलिटी आता है बिफोर टैक्स वो 32 करोड़ के आसपास की नेट प्रॉफिटेबिलिटी बनती है, 32 करोड़ रुपए बिफोर टैक्स। और 28% इस कंपनी को टैक्स पे करना पड़ता है, ठीक है, इस कंपनी को टैक्स पे करना पड़ता है। और वहीं पे टोटल प्रॉफिट की बात करें तो 23% का प्रॉफिट इस कंपनी को इस क्वार्टर में मिला है, जो इसके earning per share को माइनस थर्टीन से फाइव पे लेके आ गया है। Five earning per share actually अच्छा है और पिछले क्वार्टर से इस कम, इस कंपनी ने इस क्वार्टर में काफ़ी अच्छा revenue दिखाया है। अब इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रमोटर होल्डिंग का क्या सीन है, इस कंपनी के इन्वेस्टर पैटर्न का क्या सीन है। तो इन्वेस्टर पैटर्न की अगर हम लोग बात करें तो एक साल में इस कंपनी में अगर हम लोग देखें तो ट्वेंटी थर्टी वन परसेंट के आसपास का इन्वेस्टर पैटर्न था। एफ I I की होल्डिंग 2017 की बात कर रहे हैं ये हम, एफ I I की होल्डिंग 5.85% थी, 0.04% डी I I की होल्डिंग थी, पब्लिक होल्डिंग 62% के आसपास था, जो कि कम होते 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 अभी प्रमोटर होल्डिंग जो है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है पिछले क्वार्टर से लेकर अभी तक। 27.71% के आसपास प्रमोटर होल्डिंग है एंड पब्लिक होल्डिंग जो है वो 72% है। 72% जो होल्डिंग है वो पब्लिक के पास है, प्रमोटर होल्डिंग 27% है। थोड़ा सा अगर यहाँ पे F I I D I I अगर अपना स्टेक को इंक्रीज करती है तो एक अच्छा और इसके लिए ग्रीन फ्लैग होगा इस कंपनी के लिए, जो मुझे लगता है ऑल टुगेदर। पर ये था कंपनी का कंप्लीट फाइनेंशियल डेटा और Quarterly Result, और होप आपको थोड़ा सा ये वैल्यूएबल लगा होगा, आपको डेटा समझ में आ गया होगा कि कंपनी ने पिछले क्वार्टर में बहुत ह्यूज लॉस बुक किया था जो कि ऑलमोस्ट 60 करोड़ रुपए के आसपास था। और वहीं पे इस क्वार्टर में कंपनी ने 30 करोड़ का प्रॉफिट बनाया है। तो profit with everything like excluding of taxes, excluding of expenses, everything. तो ये था इस कंपनी का डेटा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much guys. अगर आपको लगता है कि ये चैनल, ये वीडियो थोड़ा सा वैल्यूएबल है तो do subscribe this video, this channel and do like this video and put down your comment below. अगर आपको लगता है कि किसी भी अदर शेयर्स में आपको डिटेल्स चाहिए, एनालिसिस चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बता सकते हैं। बिना हिचकिचाहट के हम अपना ओपिनियन और जो भी data over the net available है वो आप तक लाने की कोशिश करेंगे। सिर्फ और सिर्फ इस चैनल का यही एक्सपेक्टेशन है ताकि आपका डेटा, डेटा आप तक लाया जा सके। ये चैनल बिल्कुल भी सेल एंड बाय रिकमेंडेशन नहीं देता है किसी को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much, bye bye, take care.